संगत जी, मेरे साथ ज़रूर बोलें, जय गुरु जी shukrana गुरु जी संगत जी, बहुत बार हमारे पास ऐसे मैसेजेस आते हैं, ऐसी कॉल्स आती हैं जिससे हम लोग समझ नहीं पाते कि क्या चल रहा है और अचानक से उस चीज़ में फंस जाते हैं। ऐसा ही सत्संग है आज हमारा। तो चलिए पहले मंत्र जाप करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी जय गुरु जी shukrana गुरु जी अनंतम अनंतम shukrana मेरे मालका। संगत जी, पता नहीं गुरुजी इस सत्संग के थ्रू किसको आंसर दिलवाना चाहते हैं, किसको समझदारी वो समझ देना चाहते हैं कि हम आगे के लिए अलर्ट रहें। देखो you never know कि आगे फ्यूचर में आपके साथ क्या होना है, बट गुरुजी जो सत्संग सुनवाते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारी लाइफ में कोरिलेट करते हैं। तो संगत जी, इस चीज़ को माइंड में रखिएगा और सत्संग पूरा सुनिएगा। संगत जी, गुरुजी हमें लाइफ में कैसे कैसे बचाते हैं ना, हम इस चीज़ का उनका shukrana कर ही नहीं सकते। संगत जी, ये जो सत्संग आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, बहुत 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 ही इम्पॉर्टेंट सत्संग है, क्योंकि आज के टाइम में जो हमारे साथ जो सोशल मीडिया की लाइफ चल रही है, इतना एआई का यानी कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की लाइफ चल रही है और जो इतनी कंप्यूटराइज है, इतने स्कैम्स हो रहे हैं, ऐसे में हमें अपने आप को सेफ़ रखना, हमारी बैंकिंग, हमारी पेमेंट्स का हर चीज़ को सेफ़ रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। कई बार ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि आपको समझ नहीं आता और आजकल के स्कैमर्स भी इतने तेज़ हो गए हैं कि वो ऐसे ऐसे आइडियाज़ लाते हैं कि आप कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह उनके जाल में फंस ही जाते हैं। तो संगत जी, हम इस चीज़ के लिए तो अवेयर हैं कि हमें ओटीपी नहीं देना है, अपनी डिटेल्स, अपना आधार कार्ड किसी को नहीं बताना है, बट फिर भी आजकल के स्कैमर्स जो हैं वो इतने इंटेलिजेंट हैं कि कुछ ना कुछ अलग-अलग तरीक़ों से आपके साथ फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को माइंड में रखिएगा और इसलिए इस सत्संग को पूरा और ध्यान से सुनिएगा। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी, shukrana गुरु जी।
shukrana तेरा shukrana shukrana तेरा shukrana shukrana तेरा।
संगत जी, ये बात है फोर्टीन अगस्त ट्वेंटी फोर यानी कि चौदह अगस्त की। सुबह सुबह मुझे अचानक कॉल आया। कॉल अननोन नंबर से था। वैसे नॉर्मली मेरे फ़ोन में ट्रू कॉलर डाउनलोडेड है, तो जब भी कोई कॉल आती है तो अगर वो स्पैम कॉल होती है तो वो रेड कलर शो करता है, तो उससे थोड़ा आइडेंटिफिकेशन हो जाती है कि स्पैम कॉल है या नॉर्मल कॉल है। फिर भी कॉल अननोन नंबर से थी इसलिए मैंने नहीं उठाई। टू टाइम्स मेरे फ़ोन ने रिंग किया, मैंने कॉल पिक नहीं की। बट जब थर्ड टाइम मेरे पास कॉल आया तो मुझे लगा शायद कोई इंपॉर्टेंट कॉल हो सकती है, तो मैंने वो फ़ोन पिक कर लिया। सामने से एक लेडी बोली कि मैम ये आपका नंबर है। उन्होंने मेरा नंबर रिपीट किया।
मैंने कहा, यस, हाँ ये मेरा नंबर है। फिर उन्होंने कहा कि आपके इस नंबर और नेम से फेडेक्स का एक कोरियर रिसीव हुआ है, जो कि मुंबई से, इंडिया से यानी कि और ईरान के लिए भेजा गया है। बट ईरान के जो कस्टम है उसने वहाँ पर उसको पकड़ लिया है, यानी कि ईरान के कस्टम ने उसको वहाँ पर स्टॉप कर दिया है। अब मैंने तो कोई कोरियर भेजा नहीं था, तो मैंने घबरा कर पूछा कि नहीं, मैंने तो कोई कोरियर नहीं भेजा। बट सामने से जो लेडी थी उन्होंने बोला कि नहीं, आपके नाम और नंबर से ही ये कोरियर गया है और ये मुंबई से डिस्पैच हुआ है और ईरान के लिए गया है। अब ईरान के कस्टम ने इसको पकड़ लिया है क्योंकि इसके अंदर जो सामान है वो अवैध सामान है, कुछ यानी कि कुछ ऐसा सामान है जो नॉर्मली हम लोग किसी को नहीं भेजते। तो मैंने थोड़ा घबरा गई। फिर मैंने सोचा कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। फिर मैंने मन ही मन गुरुजी को याद किया और गुरुजी का मंत्र जाप करना शुरू कर दिया। उसके बाद मैंने उनसे कहा, मैंने तो ऐसा कोई भी कोरियर नहीं भेजा है, पर ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो उन्होंने कहा कि शायद फिर ऐसा हो सकता है कि आपका नाम और आधार कार्ड और आपके नंबर से किसी ने मिसयूज़ किया है और आपका जो नाम यूज़ करके और इस कोरियर को डिस्पैच किया है। मैं मन में थोड़ा सा और घबरा गई, फिर भी लेकिन मैं मंत्र जाप कंटिन्यू करती रही। फिर मैंने कहा कि फिर इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, मैंने तो ऐसी चीज़ वैसे भेजी नहीं है, बट स्टिल आप बताएँ कि इसका क्या सॉल्यूशन है। तो उन्होंने कहा कि आप मुंबई ईस्ट के पुलिस स्टेशन में जाइए, वहाँ पर जाके अपनी कंप्लेंट लॉक करें और अपनी कंप्लेंट के जो भी डिटेल्स हैं वो बताएँ। एक पेन और पेपर ले लें, मैं आपको डिटेल्स बताती हूँ, आप डिटेल्स नोट डाउन करते जाइए। तो उन्होंने कहा ठीक है। मैंने पेन और पेपर लिया और उसके बाद वो डिटेल्स बताते गए और मैं अपनी डिटेल्स नोट करती गई, नाम, नंबर, आधार कार्ड, डिटेल्स। और उन्होंने कहा फिर लास्ट में कि इसको आपको मुंबई ईस्ट के पुलिस स्टेशन में जाना है और वहाँ पर अपनी कंप्लेंट दर्ज करवानी है, नहीं तो आप ऑनलाइन भी कंप्लेंट कर सकते हैं, मैं डिटेल्स ले लेती हूँ। अगर आप इस कंप्लेंट को मेरे थ्रू ऑनलाइन करवाना चाहते हैं तो मुझे डिटेल्स बताते जाइए, मैं डिटेल्स करके ऑनलाइन उसको दर्ज कर दूँगी और उसके बाद डिटेल्स आपको भेज दूँगी। फिर मैंने कुछ सोचा और मैंने कहा ठीक है, आप डिटेल्स ले लो और मेरे नाम से ऑनलाइन कंप्लेंट आप ही दर्ज कर दो और मुझे क्लीन चिट आप फिर भेज देना। और मैं ये कह ही रही थी, अब इतने में गुरुजी की मुझे ब्लेसिंग मिली, गुरुजी ने मुझे ब्लेस किया और कॉल अचानक से डिस्कनेक्ट हो गई, जो कि कॉल डिस्कनेक्ट होना बहुत पॉसिबल नहीं था, इजी क्योंकि कॉल डिस्कनेक्ट होना इजीली पॉसिबल नहीं था। फ़ोन लॉक था और फ़ोन की स्क्रीन जो है वो मेरे चिक से टच थी और फ़ोन का डिस्कनेक्ट होना बिल्कुल एक मेरे लिए मिराकल ही था कि अचानक से ऐसे कॉल कैसे कट गया। और उसके बाद मैं थोड़ा सा घबरा गई। मैंने उस नंबर पर वापस कॉल बैक किया तो उस पर वो कॉल आउट ऑफ सर्विस जा रही थी। उसके बाद मैंने फेडेक्स के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल किया, बट वो भी काम नहीं कर रहा था। फिर मुझे थोड़ी घबराहट होने लगी, पर फिर भी मैं मन ही मन मंत्र जाप करती जा रही थी।
फिर अचानक से गुरुजी ने मेरे मन में भाव डाला कि मेरे मुंबई में एक फ्रेंड है तो मैं उसको कॉल करती हूँ। मैंने अपने मुंबई के फ्रेंड को कॉल किया और कहा कि क्या तू ईस्ट पुलिस स्टेशन जा सकता है, ईस्ट मुंबई के पुलिस स्टेशन में। तो उसने कहा ऐसा क्यों, क्या हुआ? तो फिर मैंने उसे पूरी डिटेल बताई कि ऐसे ऐसे मेरे पास कॉल आया था। तो उसने कहा ये एक स्कैम कॉल था, तूने ज़्यादा डिटेल्स तो उसे नहीं दी? तो मैंने कहा नहीं, फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया। तो उसने कहा बहुत अच्छा, और नेक्स्ट टाइम तू इससे सावधान रहना कि ऐसी कॉल्स आए तो प्लीज़ बी अवेयर। और ये कहकर उसने फ़ोन काट दिया, चल सुबह बात करते हैं। मेरे मन को थोड़ी सी तसल्ली हुई। मैंने गुरुजी का शुक्राना किया, गुरुजी को थैंक यू बोला कि गुरुजी आपने वो कॉल कटवा दिया, मुझे थोड़ा रिलैक्स हुआ। बट फिर भी थोड़ी सी अलग मेरे मन में फिर भी कहीं ना कहीं चल रहा था कि मैं एक बार चेक करूँ। और फिर मैंने फेडेक्स की वेबसाइट पर जाकर उसके एफ ए क्यूज़ में देखा, वहाँ भी क्लियरली मेंशन था कि अगर हम कोई भी शिपिंग डिटेल्स लेते हैं तो साथ में मेल भी भेजते हैं, बट मेरे पास कोई मेल रिसीव नहीं हुआ था, यानी कि वो एक फ़ेक कॉल ही था। अब मैंने गुरुजी का शुक्राना किया और सच में मेरा मन अब रिलैक्स हो गया था। और फिर मेरी फ्रेंड का दोबारा फ़ोन आया तो उसने मुझे बोला कि कल मैंने तुझे एक सत्संग भेजा था, तूने वो सत्संग सुना? तो मैंने कहा नहीं। तो उसने बोला कि ये देख, वो जो सत्संग मैंने तेरे को भेजा था वो भी सेम सत्संग था, उसमें भी ईस्ट पुलिस स्टेशन का ही मेंशन था, यानी कि ईस्ट मुंबई पुलिस स्टेशन के ही बारे में बताया था। आंटी ने सेम सत्संग सुनाया, बट उन आंटी को फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो गया था, जो कि बाद में कंप्लेंट करने के बाद उनको मिल गए। तो इसीलिए आंटी ने अपना शुक्राना सत्संग शेयर किया था, जो मैंने तेरे को लिंक भेजा था। तूने वो सत्संग नहीं सुना और गुरुजी सेम वो सत्संग सुनवाकर तेरे को भी अवेयर करना चाहते थे। अगर तूने वो कल सत्संग सुना होता तो शायद जो तेरे पास कॉल आई उसके बारे में तू पहले से अवेयर होती और ऐसा तेरे साथ कुछ भी नहीं होता और तू घबराती भी नहीं। तो मैंने मन में सोचा कि सच में हमारे गुरुजी सच में कितने अच्छे हैं, वो हमारे ऊपर जो भी कष्ट आने वाला होता है उसको, उसके लिए हमें पहले ही अवेयर कर देते हैं। वो पहले ही किसी ना किसी सत्संग के थ्रू या किसी ना किसी मैसेज के थ्रू हमें उस चीज़ के लिए अवेयर करना चाहते हैं कि ताकि हम उस चीज़ के लिए पहले ही प्रिपेयर रहें। तो संगत जी, इस चीज़ को प्लीज़ माइंड में रखिएगा कि पहली बात तो ऐसे स्कैम कॉल से आपको हमेशा ही सावधान रहना है, किसी को भी अपनी डिटेल्स नहीं बतानी है, बिना सोचे समझे किसी भी बात पे रिएक्ट नहीं करना है। चाहे कोई कोई भी डिटेल्स मांगे, कोई भी पुलिस की या किसी भी तरह की बात करे, उसके लिए पहले हमें अपने आप को थोड़ा सा अवेयर रखना है। और सबसे बड़ी बात कि अगर कुछ भी ऐसा लगता है तो जैसे आंटी ने किया, हमें तुरंत मंत्र जाप स्टार्ट कर देना चाहिए। अपने मन में अगर हम गुरुजी की हेल्प उसी टाइम लेना शुरू कर देते हैं तो हमेशा गुरुजी हमारे सहाय होते हैं। सच में ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। अब यहाँ पर गुरुजी हमारे सहाय हुए ना, उन आंटी के भी सहाय हुए, ऐसे ही गुरुजी हमारे भी हमेशा सहाय होंगे। तभी वो कॉल डिस्कनेक्ट हो गई और आंटी उस स्कैम से बच गई।
तो संगत जी, हमेशा मंत्र जाप करते रहें और गुरु जी की ब्लेसिंग्स लेते रहें। गुरु जी इसी तरह सबको अपनी ब्लेसिंग्स दें, साथ में ऐसी मत दें कि हम गलत राह पे ना जाएं। हमेशा उनके चरणों से जुड़ के रहें और गुरु जी की ब्लेसिंग्स लेते रहें। सबसे पहले उनका मंत्र जाप करते रहें, सत्संग सुनते रहें और अपने कष्ट कटवाते रहें। चलिए अब मेरे साथ एक बार फिर से बोलिए आप, जय गुरु जी, shukrana गुरु जी।